नमस्कार दोस्तों, मैं सुनील शर्मा आपका raksham tech में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि कैसे अपने मोबाइल से cctv कैमरे का बैकअप हम ले सकते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हमारे पास एक मोबाइल एप्लीकेशन होती है, जैसे कि मैंने यहाँ पे सुपर लाइव एप्लीकेशन को लिया है ताकि हम अपने cctv कैमरे का बैकअप ले सकें। तो आपका camera चाहे किसी भी कंपनी का हो, उसके रिगार्डिंग एक मोबाइल ऐप आपके पास भी होगी जिसके थ्रू आप अपने cctv कैमरे को ऑनलाइन देखते हैं। तो फ्रेंड्स, आपको जिस भी cctv कैमरे का बैकअप लेना है उस कैमरे को आप अपने फिंगर से ही डबल क्लिक करके बड़ा कर सकते हैं और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेंगे, जैसा कि आप डिस्प्ले पर देख सकते हैं। एक कैमरे का होगा और एक वीडियो रिकॉर्डर का होगा। तो जैसे ही आप इमेज पे क्लिक करेंगे तो उसी मोमेंट की जो है इमेज क्लिक हो जाएगी और जब आप वीडियो को रिकॉर्ड करेंगे तो उसी मोमेंट का जो है वीडियो रिकॉर्ड हो जाएगा। और ये जो रिकॉर्डिंग फाइल्स होगी ये आपको मेन मेनू में जाकर फाइल के ऑप्शन में जाना है, तो वहाँ पर आपको ये जो फाइल्स हैं आप देख भी सकते हैं डिस्प्ले पर, आपको स्टोरेज में मिल जाएंगी, जहाँ से आप ये अपने किसी फ्रेंड्स के साथ व्हाट्सएप पे या अन्य किसी जो है सोशल वेबसाइट पे भी इसे अपना शेयर जो है कर सकते हैं। फ्रेंड्स, तो ये था हमारा लाइव cctv जो हमारे camera चल रहे हैं उनकी जो फुटेज है उसे हम कैसे शेयर कर सकते हैं, कैसे उसे स्टोर कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि हमारे जो पिछला बैकअप है, जो हमारा पिछली जो हमारी रिकॉर्डिंग है उसे हम कैसे रिकॉर्ड करें या उसकी इमेज कैसे शेयर करें। तो फ्रेंड्स, आप बॉटम साइड में देख सकते हैं, राइट हैंड साइड से सेकंड ऑप्शन जो है वो प्लेबैक का है इस मोबाइल एप्लीकेशन में। तो जैसे ही हम प्लेबैक में जाते हैं तो सबसे पहले हमें फ्रेंड्स प्लेबैक में जाना है। ओके, प्लेबैक में जाने के बाद ही जो है हमें ऑप्शन मिलेगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जैसे ही मैं प्लेबैक में आता हूँ तो जिस भी डेट की मुझे रिकॉर्डिंग देखनी है और कर्सर को आगे पीछे करके मैं टाइम के अकॉर्डिंग अपनी cctv footage को यहाँ पर देख सकता हूँ। तो फ्रेंड्स, सेम टू सेम जैसा कि हमने लाइव में किया था cctv footage में, रिकॉर्डिंग में भी सेम हमें ऐसा ही करना है। हमें अपने फिंगर से क्लिक करना है कैमरे की स्क्रीन के ऊपर। जैसे ही हम अपने फिंगर से क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं camera और वीडियो दो हमारे पास ऑप्शन आते हैं। जैसे ही मैं कैमरे पे क्लिक करता हूँ तो इमेज जो है कैप्चर हो जाती है उसी मोमेंट की, और अगर वीडियो रिकॉर्ड करना है तो वीडियो पे मैं क्लिक करता हूँ तो वीडियो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई है। और जहाँ तक कि मुझे रिकॉर्डिंग करनी है वहाँ तक रिकॉर्डिंग होगी, उसके बाद मैं दोबारा इस पर क्लिक करूँगा तो ये रिकॉर्डिंग वहाँ पे बंद हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये फाइल्स भी जो है हमें मिलेंगी, अपने मेन मेनू में जाना पड़ेगा हमें।
वहाँ पर आप देख सकते हैं फ़ाइल का एक ऑप्शन है, फ़ाइल पर क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है हमारी वो सभी फाइल्स जो हैं आ गई हैं जो कि हमने शूट की है, चाहे वो वीडियो है चाहे वो आपकी cctv इमेज है कैमरे की। तो यहाँ से भी आप जो है इसे शेयर कर सकते हैं व्हाट्सएप पे, मेल पे, जहाँ पे आप इसे यूज़ करना चाहो, शेयर करना चाहो तो आप उस पर्टिकुलर किसी बंदे के पास भी इसे भेज सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स हमारा channel Raksham tech CCTV surveillance based channel है। cctv से रिलेटेड काफ़ी सारी वीडियोस आपको हमारे चैनल पे मिलेंगे। फ्रेंड्स हमारे वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए फ्रेंड्स आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.